बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम ऑलरेडी जो डिस्कस कर चुके हैं सेंट्रल बैंक की बैलेंस शीट में और उसके ऑपरेशन से होने वाले बैलेंस शीट में चेंजेस में, वो हम डिस्कस कर चुके हैं। एक O M O open market operation और दूसरा जब public currency to deposit ratio change कर ले, यानी कि करेंसी ज़्यादा होल्ड कर ले, डिपॉजिट कम कर ले, या करेंसी होल्ड कम करे और डिपॉजिट ज़्यादा कर दे, दोनों सूरतों में currency to deposit ratio change हो जाएगा। तो हमने देखा कि उसके रिजर्व्स पे और Monetary Base पे क्या इफेक्ट आता है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप जो इसी आ, में एक सीक्वेंस में चलेगा वो ये है कि अगर सेंट्रल बैंक किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लोन देता है तो उससे उसकी बैलेंस शीट पे क्या फ़र्क पड़ता है, या उस बैंक जिसने लोन लिया है उसकी या ओवरऑल बैंकिंग सिस्टम की बैलेंस शीट पे क्या फ़र्क पड़ता है, और फिर अल्टीमेटली रिजर्व्स में और Monetary Base पे क्या फ़र्क पड़ता है। क्योंकि हम इसी से इस नतीजे पे पहुंचेंगे कि Monetary Base कैसे कंट्रोल हो सकती है। तो ओपन मार्केट ऑपरेशन हो गया, कैश टू डिपॉजिट रेशियो हो गया। अब हम आ गए किस चीज़ पे कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लोन देने से क्या हुआ। फिर से हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, जिस तरह की एग्जाम्पल पहले ली। एग्जाम्पल फिर वही है कि दो बिलियन रुपीस जो है उसका लोन है। पहले दो बिलियन का हमने ओ एम ओ कंडक्ट किया, फिर हमने दो बिलियन जो है वो कैश विड्रॉल पब्लिक के हिसाब की उस एग्जाम्पल में ली। अब हम उसी की एग्जाम्पल ये ले रहे हैं कि सेंट्रल बैंक ने दो बिलियन का जो लोन है वो एक्सटेंड किया है कमर्शियल बैंक को। ये ज़्यादा कमर्शियल बैंक्स को भी हो सकता है और किसी एक को भी हो सकता है। इस वक्त हम एग्जाम्पल में किसी एक बैंक की बात करेंगे। तो इससे जो बैंक्स हैं उनके ओवरऑल अगर बैलेंस शीट बनाई जाए या जिस बैंक ने ये लोन लिया है उसकी बैलेंस शीट बनाई जाए तो उसके रिजर्व्स इंक्रीज हो गए। अब ये सिर्फ कोई बैलेंस शीट में प्लस माइनस लिखने का नाम नहीं है, इससे हमें ये भी अंडरस्टैंड करना है कि रिजर्व्स क्यों इंक्रीज हो गए, जो कमर्शियल बैंक की होल्डिंग्स हैं रिजर्व्स की वो क्यों इंक्रीज हो गए। इसलिए कि जब सेंट्रल बैंक लोन देता है कमर्शियल बैंक को तो लोन देने का प्रोसेस क्या होता है, मोड ऑफ पेमेंट क्या होता है। वो जो कमर्शियल बैंक का अकाउंट सेंट्रल बैंक के पास है वो उसमें क्रेडिट एंट्री डाल देता है। दो बिलियन रुपए का लोन है तो वो दो बिलियन प्लस लिख देगा उसमें। तो वही हमने इस बैलेंस शीट में लिख दिया कि उसके रिजर्व्स दो बिलियन रुपए से इंक्रीज हो गए। उसकी लाइबिलिटीज को देखें तो चूंकि कमर्शियल बैंक ने लोन लिया है तो कमर्शियल बैंक के लोन लेने की वजह से हम ये कहेंगे कि उसकी लाइबिलिटीज भी इंक्रीज हो गई। उसने लोन लिया है तो लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई, और वो लोन चूंकि रिजर्व में ट्रांसफर हुआ है तो रिजर्व उसका एसेट है तो उसका एसेट भी इंक्रीज हो गया, तो अल्टीमेटली लाइबिलिटी और एसेट इक्वल हो गए। सेंट्रल बैंक की बैलेंस शीट पे क्या फर्क पड़ेगा? सेंट्रल बैंक ने लोन दिया है और लोन देना सेंट्रल बैंक का क्या है, एसेट है, क्योंकि सेंट्रल बैंक लोन देने वाला है।
और वो एसेट जो है वो उसकी लोन वाली साइड पे आएगा, यानी कि एसेट वाली साइड पे आएगा, जबकि लाइबिलिटी वाली साइड पे क्या आएगा कि वो जो कमर्शियल बैंक का डिपॉजिट सेंट्रल बैंक के पास है, जिसे हम रिजर्व्स कहते हैं, उन रिजर्व्स में इजाफा हो गया तो वो सेंट्रल बैंक की तो लाइबिलिटी है, क्योंकि सेंट्रल बैंक कमर्शियल बैंक को वापस करेगा जब कमर्शियल बैंक का डिपॉजिट वापस होता है, तो इसका मतलब है ये उसकी लाइबिलिटी है। तो कम, जिस बैंक ने लोन लिया उसकी लाइबिलिटीज और एसेट दोनों में दो बिलियन रुपए का इजाफा हुआ, और जो सेंट्रल बैंक जिसने लोन दिया उसके भी एसेट और लाइबिलिटी में दो बिलियन का इजाफा हुआ। अल्टीमेट हमारा फोकस किस चीज पे है? रिजर्व्स पे। क्यों? रिजर्व बेसिकली या करेंसी पे, क्योंकि Monetary Base की डेफिनेशन ही ये है कि करेंसी प्लस रिजर्व। तो हमने इस सारी बैलेंस शीट से ये देखना होता है कि रिजर्व्स पे क्या फर्क पड़ा और करेंसी पे क्या फर्क पड़ा। तो यहां आप देख सकते हैं करेंसी में कोई फर्क नहीं है, लेकिन रिजर्व जो कि एक दूसरा कंपोनेंट है Monetary Base का, उसके अंदर फर्क पड़ा है दो बिलियन रुपए का। और अगर यही हम एग्जाम्पल रिवर्स कर लें कि कोई बैंक पे ऑफ कर देता है दो बिलियन रुपए का लोन, तो एग्जैक्टली एंट्रीज उल्ट हो जाएंगी। जो जिस बैंक ने लोन वापस किया है उसके रिजर्व्स दो बिलियन से कम हो जाएंगे। अब ये कैसे कम हो गए? इसलिए कि लोन वापस करने का मतलब है कि स्टेट बैंक या सेंट्रल बैंक ने उस कमर्शियल बैंक जिसने लोन वापस करना था उसके अकाउंट में से दो बिलियन डिडक्ट कर लिया, कहने पे इस कमर्शियल बैंक के, क्योंकि ये लोन वापस करना चाहता है, लेकिन वो उसने डिडक्ट कर लिया, तो इसलिए उसके रिजर्व्स में कमी आ गई, लेकिन उसकी लाइबिलिटी भी साथ कम हो गई। उसने सेंट्रल बैंक को लोन देना था, अब वो लोन पे ऑफ कर चुका, उसकी लाइबिलिटी खत्म हो गई। लेकिन दूसरी तरफ सेंट्रल बैंक के जो है वो लोन्स में कमी आ गई, उसका एसेट कम हो गया, जो उसने लोन दिया हुआ था वो तो उसे वापस मिल गया, तो उसका एसेट खत्म हो गया, लोन एसेट था उसका, लेकिन साथ ही साथ रिजर्व्स भी खत्म हो गया दो बिलियन से, क्योंकि वो दो बिलियन के रिजर्व्स जो है वो कमी होगी इसके सेंट्रल बैंक के इस अकाउंट में। तो इसका मतलब ये है कि लोन एक्सटेंड हो तो रिजर्व्स दो बिलियन से बढ़ गए, और दो बिलियन का लोन पे ऑफ हो तो रिजर्व्स दो बिलियन से कम हो गए। इसका मतलब है वन टू वन रिलेशन है सेंट्रल बैंक से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लोन देने और वापस करने का, किसके साथ? रिजर्व्स के साथ। इसका मतलब है नेट इफेक्ट क्या हुआ? अगर दो बिलियन का लोन एक्सटेंड हुआ है तो नेट इफेक्ट ये हुआ कि reserves change in one to one ratio और finally monetary base also changes in one to one ratio. तो हमने देखा कि Monetary Base के ऊपर वन टू वन इफेक्ट आता है अगर कमर्शियल बैंक लोन लेता है सेंट्रल बैंक से या कमर्शियल बैंक लोन वापस करता है सेंट्रल बैंक को। Thank you.